पूरे देश में कोरोना वारिस के दूसरे वैक्सिनेशन चरण की शुरुवात हो चुकी है नालंदा जिला में भी कोरोना वारिस को लेकर दूसरे चरण का वैक्सिनेशन कारे शुरू हो गया है जिले के बिहार शरीव सदर अस्पताल में जिलादिकारी साहित जिले के वर्य पदाधिकारियों को कोरोना वैक्सीन दी गई इस मौके पर जिलापदाधिकारी योगेंद्र सिंग ने कहा कि कोरोना संक्रमन को लेकर टीका करण अभियान पूरी तरह सफल रहा सभी लोग लगवा रहे हैं तो मैं इन सब के भी आप पे जिलापरसासन के भी आप जैसे कोरोना के जब सुरू हुआ ता तो हम लोगों ने आपके मादेम से लोगों से अपील की कि वो अपना पूरा सहीं बरते लॉकडाउन और जो भी चीजें लगाई गई थी उनका लोगों ने पालन किया उसी तरीके से हम फिर अपील करते हैं लोगों से कि वो आगे बढ़ चड़ करके इसमें जब उनको दिया जाता वहीं शेकपूरा में भी दूसरे चरण का वैक्सिनेशन शुरू हो गया है स्वास्त विबाग के कर्मियों के टीका करंड के बाद अब फ्रेंट लाइन वार्यर्स वैक्सिनेशन की शुरुवात की गई है आपको बता दे कि शेकपूरा सदरस्पताल में फ्रेंट लाइन के तहट सबसे पहले एसपी कार्तिके शर्मा को को रूणा वैक्सिन दी गई यह बड़ी अच्छी गर्व की बात है कि सालवर के अंदर में ही भारत में निर्मित यह वैक्सिन है और इसमें फ्रेंट लाइन वरकर्स को दिया जा रहा है मुझे बुर उमीद है कि लोग उच्छा से लेंगे और कोरोना में जो हमारे एक साल से चंग चल रहा है उसमें मिज़े मिलेगी मुतिहारी में भी कोरोना वैक्सिनेशन की दूसरे चनल की शुरुआत हुई है मुतिहारी में जिलादिकारी शीर्षत कपिल अशोक और एसपी नवीन चंद्रजहा ने कोरोना का टीका लगवाया इसी कड़ी में जिले भर में 4000 से ज्यादा पुलिस कर्मी टीका लगवाएंगे वहीं टीका लगवाने के बाद जिलादिकारी ने आगरह करते हुए कहा कि हम सब को आगे बढ़कर टीका लगवाना चाहिए सुरक्षित महसुक महसुस कर रहा है और मैं समझता हूँ कि जितने भी फ्रंट लाइन वर्कर्स है जितने भी हमारे स्वास्त कर्मी है इंको यह जरूर लेना चाहिए सब्सक्राइन गारण को पीका करण का आज से प्तारण खुआ हैll्यस के इंतर मैं और हमने और डिम साभने विहार बिहार के कई जिलों में कुरोना वैक्सिनेशन के दूसरे चुन के शुरुवात हुई है और इसी कड़ी में भी मुजफरपुर में भी दूसरे चरंड का वैक्सिनेशन शुरू हो गया है जहां फ्रेंट लाइन वार्कर के बाद अब दूसरे चरंड में बिहार के राजस्व हम लोग भी लें और यह ठीका आने से बहुत फैदामन्द हुआ है अभी जो हम लगवाएं है ठीका उसे बहुत अच्छा महसुत हो रहा है किसी प्रकार का कोई परसानी मुझे नहीं है और हम नहीं आगड़ा है सबसे कि मेरा कुलिस कर्मी जो है और इसी कड़ी में बिहार के सभी जिलों में भी कोरोना वैक्सिनेशन की दूसरे चनके शुरुआत की अब अगली खबर की दरफ बढ़ते हैं मोतिहारी के चकिया में पेड़ लगाने और खेलों को लेकर जागरुपता फैलाने के संदेश को लेकर द्वारका से निकले साइकल सवार युवाओं का दल चकिया पहुँचा आपको बता दे कि साइकल यात्रा दल के सदस्यों ने एनेच स्थित बंजूला चौक पर मीडिया से बाचीत के दौरान अपनी यात्रा और उदेशियों पर बात की साइकल यात्रा दल के सदस्यों ने बताया कि उनकी यात्रा द्वार्का से शुरू हुई है जो रुनाचल प्रदेश के इटा नगर में 3,900 किलिमेटर का सफर तैकर 13 फर्वरी को खत्म होगी अगली खबर भी हमारे सामने मुतिहारी से आ रही है मुतिहारी के चकिया में कोटवा मुजफर पूर टोलवे लिमिटेड की ओर से परसौनी खेम टोल प्लाजा पर निशुल के नेत्र जांच शिविर लगाया गया जिसका उतगाटन अनुमंदल पदादिकारी ब्रजेश कुमार ने फीता काट कर किया वहीं इस मौके पर कोटवा मुजफर पूर टोलवे लिमिटेड के प्रोजेक्ट हेड संजय राय ने अनुमंदल पदादिकारी ब्रजेश कुमार और नेत्र चिकेटसक डॉक्टर एबी सिंग को अंग वस्त्र देकर समानित किया गया वहीं शिवर के दौरान मरीजों को मौके पर ही चश्मा और दवाईयां भी निशुलक दी गई वहीं वैश्मिक महामारी कोविड-19 के बाद जहां एक तरफ आम लोगों की स्थिती और अर्थ विवस्ता प्रभावित हुई है तो वहीं दूसरी और मॉर्तीकारों को इस स्थिती में भी काफी गिरावट देखने को मिली है आपको बता दे कि जमुई जिले के मॉर्तिकारों से जब नीशन न्यूस की टीम ने बात की तो उन्होंने बताया कि पिछले साल की अपेक्शा इस साल मूर्ति निर्मान की संक्या में काफी गिरावट आई है राल बलोटेन में बस इतना ही हमी दीजे अजासत बने रही है नेशन न्यूस के साथ धन्यवाद